बहुत टाइम से मेरी वीडियोस में कमेंट्स आ रहे थे कि आप idioms के ऊपर वीडियोस बनाइए और idioms के ऊपर मैंने बहुत टाइम से वीडियोस बनाई भी नहीं थी। तो by the end of this video you are going to learn some interesting idioms जिन्हें आप अपनी रियल लाइफ में ईजिली यूज़ कर पाएंगे। So stay with me, my name is Nick and let's get going. तो हमारी फर्स्ट इडियम है स्मेल the rat. इसको हम इस सेंस में यूज़ करते हैं जैसे अगर आपसे कोई चालाकी कर रहा है या फिर धोखा देने की कोशिश कर रहा है तो उसकी चाल को समझ जाना, मतलब उस पर शक हो जाना या फिर हल्की सी फीलिंग आ जाना कि कुछ तो गड़बड़ है या फिर दाल में कुछ काला है। For example, when I saw them drinking coffee while sitting in the cafe I smelt the rat. इसका मतलब ये है कि जब मैंने उन्हें कैफ़े में बैठे हुए कॉफ़ी पीते हुए देखा तो मुझे भनक लग गई या फिर मुझे उन पर शक हो गया कि कुछ तो गड़बड़ है। यहाँ पर एक वर्ड है cafe, it means small restaurants where drinks and light meals are served. एक और एग्जांपल है, when I asked her for having food she said she didn't feel like having food, I smelled the rat that she was not in a good mood. इसका मतलब ये है कि जब मैंने उससे खाना खाने के लिए पूछा तो उसने कहा कि मेरा खाना खाने का मन नहीं है, तो मुझे शक हो गया कि वो अच्छे मूड में नहीं है। तो हमारी अगली इडियम है to be over the head. इसको हम इस सेंस में यूज़ करते हैं जैसे कोई चीज़ है वो आपके पल्ले नहीं पड़ रही है या फिर आपको समझ नहीं आ रही है, that is too difficult और complex for you to understand. तो जैसे एक सिचुएशन है, जैसे कोई बच्चा है वो आपसे कुछ पूछ रहा है, आपसे कोई मैथ्स का ही कोई क्वेश्चन पूछ रहा है तो वो आपके पल्ले नहीं पड़ रहा है, आपको समझ नहीं आ रहा है, तो आप सिंपल लैंग्वेज में तो बोल सकते हैं it is too complex for me, मतलब ये पेचीदा है, ये जटिल है, ये मुझे समझ नहीं आ रहा है या फिर मेरे पल्ले नहीं पड़ रहा है। तो इसी को थोड़ा सा एडवांस्ड वे में आप बोल सकते हैं I have no idea what to tell, it is over my head. इसका मतलब ये है कि मुझे कोई आइडिया नहीं है, मुझे कोई अंदाज़ा नहीं है कि मैं क्या बोलूँ, ये मेरे सर के ऊपर से जा रहा है, मतलब मेरे पल्ले नहीं पड़ रहा या फिर मुझे समझ ही नहीं आ रहा। एक और एग्जाम्पल है sometimes your talks are over my head. इसका मतलब ये है कि कभी-कभी तुम्हारी जो बातें होती हैं वो मेरे सर के ऊपर से जाती हैं, मतलब मुझे समझ ही नहीं आती हैं। Next one is keep your shirt on. इसको हम किसी पर्सन के लिए यूज़ कर सकते हैं, उससे हम कह सकते हैं कि गुस्सा मत हो, मतलब उदास मत हो, या फिर अपने गुस्से को शांत कर लो, मतलब काम डाउन हो जाओ, रिलैक्स हो जाओ। जैसे एक सिचुएशन है, आप अपने दोस्त के साथ कहीं जाने की प्लानिंग करते हो और आपका दोस्त तैयार होने के बाद आपके पास आता है और आपका दोस्त आपसे कहता है आरंट you ready yet, मतलब क्या अभी तक तुम तैयार नहीं हो। तो आप उससे बोल सकते हो keep your shirt on, I will be ready in ten minutes. तो इसका मतलब ये है कि गुस्सा मत हो या फिर उदास मत हो, अपने गुस्से को शांत कर लो, मैं बस दस मिनट में तैयार हो जाऊंगा।
तो जैसे एक सिचुएशन और है, आप बस में कहीं पर जा रहे हो, आपको बहुत जल्दी हो रही है, तो आपकी जो बस है वो ट्रैफिक में बहुत देर से फंसी हुई है, तो आपको गुस्सा आ रहा है, तो आप ड्राइवर के पास जाकर बोलते हो कि क्या हो गया, इतनी देर क्यों हो रही है। तो उस टाइम पर ड्राइवर बोलेगा आपसे keep your shirt on, I can do anything, we are stuck in traffic. तो इसका मतलब ये है कि अपने गुस्से को शांत कर लो, मैं कुछ नहीं कर सकता, हम ट्रैफिक में फंसे हुए हैं। हमारी अगली इडियम है कास्ट पर्ल्स बिफोर swine. इसको हम इस सेंस में यूज़ कर सकते हैं, मतलब फालतू में किसी पर प्रयत्न करना, फालतू में किसी पर मेहनत करना, who doesn't know its value, मतलब जो इसकी कीमत ही नहीं समझता है, जो इसकी कदर ही नहीं करता है। जैसे हिंदी में एक प्रोवर्ब होती है, भैंस के आगे बीन बजाना। तो जैसे एग्जांपल है, don't cast pearls before swine with a good advice, he is really not going to listen to you. इसको हम किसी पर्सन के लिए यूज़ कर रहे हैं कि तुम उसको अपनी अच्छी सलाह देकर फालतू में मेहनत मत करो, मतलब वो सच में तुम्हारी बात नहीं सुनने वाला है, मतलब वो तुम्हारी बात नहीं मानने वाला है। One more example is here, I tried my best to make her understand but it was like casting pearls before swine. इसका मतलब ये है कि मैंने उसे समझाने की अपनी पूरी कोशिश की, लेकिन ये तो बात ऐसी हो गई जैसे भैंस के आगे बीन बजाना, मतलब जो बात मैं उसे समझाना चाहता था उसने समझा ही नहीं, मतलब मेरी बात उसने मानी ही नहीं। Next one is a white elephant. इसको हम इस सेंस में यूज़ कर सकते हैं जैसे कोई चीज़ है वो बहुत ज़्यादा महंगी है लेकिन अब वो बेकार हो चुकी है, मतलब वो यूज़ में आती ही नहीं है। For example, this office building is a white elephant because we are working from home these days. इसका मतलब ये है कि आजकल हम घर से काम कर रहे हैं तो ये जो ऑफिस की बिल्डिंग है ये white elephant हो चुकी है, मतलब ये बहुत महंगी है लेकिन आजकल ये यूज़ में नहीं आती है। एक और एग्जांपल है, your bike is a white elephant for you. इसका मतलब ये है कि तुम्हारी जो बाइक है वो तुम्हारे लिए white elephant है। White elephant है मतलब तुम्हारी जो बाइक है वो स्टार्टिंग में बहुत महंगी थी, तुमने बहुत महंगी खरीदी थी, स्टार्टिंग में उसका माइलेज अच्छा था लेकिन अब उसका माइलेज अच्छा नहीं है, इसीलिए तुम उसे चलाते नहीं हो, वो ऐसे ही खड़ी रहती है, मतलब बेकार है। Your bike is a white elephant for you. Next one is white lie. इसका मतलब होता है सफ़ेद झूठ। Suppose that if you tell a white lie, तो इसका मतलब यह है कि आप एक झूठ बोलते हो, मतलब आप एक ऐसा झूठ बोलते हो जिसमें आप किसी को हर्ट नहीं करना चाहते, मतलब किसी की खुशी के लिए झूठ बोलते हो, एक छोटा सा झूठ बोलते हो, ना कि बहुत बड़ा। For example, when my sister cooked food for the first time, I said the food is absolutely delicious, but it was a white lie. इसका मतलब ये है कि जब मेरी सिस्टर ने पहली बार खाना बनाया था तो मैंने कहा खाना वाकई में बहुत अच्छा है, खाना वाकई में बहुत स्वादिष्ट है, but it was a white lie, लेकिन ये एक सफ़ेद झूठ था, मतलब उसकी खुशी के लिए मैंने झूठ बोल दिया। एक और एग्जाम्पल है, you told a white lie when you said she is looking gorgeous. इसका मतलब ये है कि तुमने एक सफ़ेद झूठ बोला जब तुमने कहा कि वो बहुत ज़्यादा मनमोहक लग रही है या फिर बहुत ज़्यादा सुंदर लग रही है। Next one is grease someone's palm.
इसका मतलब होता है किसी को रिश्वत देना, किसी को घूस देना, ताकि वो वो करे जो आप चाहते हो। For example, we should not grease anyone's palm to root out the corruption. यहाँ पर एक फ्रेजल वर्ब है रूट आउट। इसका मतलब होता है किसी चीज़ को जड़ से ख़त्म कर देना या फिर किसी चीज़ को जड़ से नष्ट कर देना। तो यहाँ पर इस लाइन का मतलब ये है कि भ्रष्टाचार को जड़ से ख़त्म करने के लिए हमें किसी को घूस नहीं देनी चाहिए या फिर रिश्वत नहीं देनी चाहिए। एक और एग्जाम्पल है, he had to grease the palm so that his work could complete early. इसका मतलब ये है कि ताकि उसका काम जल्दी हो जाए इसलिए उसे रिश्वत देनी पड़ी। Next one is go to the mat. इसका मतलब होता है किसी की मदद करने के लिए किसी की लड़ाई में घुस जाना या फिर किसी की बहस में घुस जाना। For example, I can go to the mat for him because he help me a lot in the past. इसका मतलब ये है कि उसने मेरी पास्ट में बहुत ज़्यादा मदद की थी, तो इसकी वजह से मैं उसकी मदद करने के लिए उसकी किसी भी लड़ाई में घुस सकता हूँ, उसकी किसी बहस में घुस सकता हूँ। एक और एग्जाम्पल है, a lot of my friends are always ready to go to the mat for me. इसका मतलब यह है कि मेरी लड़ाई में घुसने के लिए, मेरी मदद करने के लिए मेरे बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो हमेशा तैयार रहते हैं। Next one is to be on the game. इसका मतलब होता है किसी चीज़ को या फिर किसी काम को बहुत अच्छे से करना, मतलब बहुत अच्छे से परफॉर्म करना। For example, you are not playing well today, just be on your game. इसका मतलब ये है कि आप कोई गेम खेल रहे हो और वहाँ पर किसी प्लेयर से बोल रहे हो कि आज तुम अच्छा नहीं खेल रहे हो, कृपया अपने गेम पर ध्यान दो, मतलब अच्छे से परफॉर्म करो। एक और एग्जाम्पल है, I can't believe Virat Kohli miss the catch, I think he is not on his game today. इसका मतलब ये है कि मैं विश्वास नहीं कर सकता कि विराट कोहली ने कैच छोड़ दिया, मुझे लगता है कि आज वो अच्छे से गेम नहीं खेल रहे हैं। So that's it guys for this video. I hope आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जरूर सीखने के लिए मिला होगा। तो गाइस आपके सामने दो idioms हैं, go to the mat and keep your shirt on. इन दोनों idioms को मैंने इसी वीडियो में लिया था, उनके साथ में एग्जाम्पल्स भी लिए थे और मीनिंग भी बताई थी। तो मैं चाहता हूं कि आप इन दोनों के ऊपर अपने खुद के एक एक सेंटेंस बनाकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.